हेलो फ्रेंड, मैं Lingaraj Patel, मेरा चैनल में आप सबका स्वागत करता हूं। आज मैं आप सबके लिए और एक नया रेसिपी लेके आया हूं और आज हम बनाएंगे प्याज के पत्तों से बने पकोड़े। आप सबने प्याज के तो पकोड़े बहुत खाए होंगे, आज मैं इसके पत्तों से पकोड़े बना के आपको दिखाऊंगा। तो चलिए दोस्तों, रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। ये देखिए दोस्तों, ये है प्याज के पत्ते और इसको मैंने अच्छी तरह से पानी से वॉश कर लिया है और इसमें जो छोटा-छोटा प्याज रहता है इसको भी काट के अलग कर दिया है। तो चलिए इसको छोटा-छोटा करके काट लेते हैं। और ये देखिए दोस्तों, मैंने सारे पत्तों को छोटा-छोटा करके काट लिया है। अब हम इसके लिए घोल बनाएंगे और घोल बनाने के लिए मैंने एक कटोरी में थोड़ा सा बेसन लिया है और बेसन को डालने के बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा नमक स्वाद के अनुसार। और नमक को डालने के बाद इसमें डालेंगे थोड़ा सा खाने का सोडा, ऊपर से डालेंगे थोड़ा सा कश्मीरी रेड चिली पाउडर। इसको डालने से इसमें बहुत ही अच्छा कलर आता है। और इसके बाद इसमें हल्का हल्का पानी डाल के इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। दोस्तों, आप इसमें एक साथ ज़्यादा पानी ना डालें, इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी डालें और इसको मिक्स करते रहें। हम जो ये बेसन का घोल बना रहे हैं, ना ये ज़्यादा मोटा होना चाहिए ना ज़्यादा पतला होना चाहिए। ये अगर थोड़ा सा भी ऊपर नीचे हुआ तो हमारे पकौड़े अच्छे से नहीं बनेंगे। ये देखिए अब एकदम रेडी है। अभी हम बेसन के घोल के ऊपर हमारा काटा हुआ प्याज के पत्तों को डाल देंगे और इसको डालने के बाद अच्छी तरह से इसको इसमें मिक्स कर लेंगे और इसको हम हाथों से मिक्स करेंगे। इसको अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद अभी हम इसको गरम-गरम तेल में फ्राई करेंगे। हमने तेल को पहले ही गरम कर लिया है, तो चलिए इसको थोड़ा-थोड़ा करके फ्राई करते हैं। ये देखिए दोस्तों, ये हमारा तेल भी गरम हो गया है। अभी हम एक-एक करके इसमें डालते जाएंगे और हमने जितना भी मिक्सचर बना के रेडी किया है वो दो तीन स्टेप में कंप्लीट कर लेंगे। ये देखिए, हमने पहले बैच को इसमें डाल दिया है। अब हम एक छन्नी की मदद से इसको उलट पुलट करके चारों तरफ से अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे। ये देखिए, थोड़ी देर इसको उलट पुलट करने के बाद इसमें एक अच्छा सा कलर आने लगा है और ये फ्राई भी हो गया है। चलिए अब हमारा फास्ट बैच को प्लेट में निकाल लेते हैं। ये देखिए दोस्तों, ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बना है। अब हम इसको प्लेट में डाल देंगे। ये देखिए, इसका आवाज़ आप सुन सकते हैं। अब हमारा सेकेंड बैच को इसमें डालेंगे एकदम सेम प्रोसीजर में। आप जब भी पकौड़ी को फ्राई करें, गैस को हाई फ्लो पे रखें, उसके बाद गैस को मीडियम फ्लो पे कर दें और पकौड़े को तेल में डालते ही इसमें तुरंत चम्मच को ना लगाएं। ये देखिए, ये भी बन के रेडी हो गया है। अब हम इसको भी छान के प्लेट में निकाल लेंगे और इसी तरह थोड़ा-थोड़ा करके हम सारे पकौड़े को फ्राई करके रेडी कर लेंगे। और ये देखिए दोस्तों, ये भी रेडी हो गया है। और इसी तरह हमने थोड़ा-थोड़ा करके सारे पकौड़ों को बना के रेडी कर लिया है। आप देख सकते हैं। आप इसको सुबह का नाश्ता में या शाम को चाय के साथ बना के खा सकते हैं। दोस्तों, आज का ये पकौड़ा का रेसिपी आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो फिर मिलते हैं मेरा नेक्स्ट वीडियो में और एक नया रेसिपी के साथ। Thanks for watching my video friends.